हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel future online classes में। आज हम इस वीडियो में कंप्यूटर से रिलेटेड Top 40 क्वेश्चन को देखेंगे जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए। तो आशा करता हूं कि यह वीडियो आपको अच्छा लगेगा। तो चलते हैं इसके क्वेश्चन के ऊपर। फर्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे तेज़ कंप्यूटर कौन सा है? तो विश्व का सबसे तेज़ कंप्यूटर जो है टी थ्री ए है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन बी है। नेक्स्ट है, इंटरनेट पर वेबसाइट बनाने वाला भारत की पहली राजनीतिक पार्टी कौन है? तो इंटरनेट पर वेबसाइट बनाने वाला भारत की पहली राजनीतिक पार्टी जो है वह भारतीय जनता पार्टी है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन डी है। नेक्स्ट है, इंटरनेट पर वस्तुओं को व्यापार की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो इंटरनेट पर वस्तुओं के व्यापार की प्रक्रिया जो है वह ई कॉमर्स कहलाती है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन सी है। नेक्स्ट देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक एम बी बराबर होता है, तो एक एम बी बराबर जो है दस सौ चौबीस के बी होता है। के बी का मतलब होता है किलोबाइट। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन ए है। नेक्स्ट है, कंप्यूटर डाटा की सबसे छोटी इकाई क्या है? तो कंप्यूटर डाटा की सबसे छोटी इकाई जो है बिट होता है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन ए है। नेक्स्ट है, कंप्यूटर को दिए जाने वाला निर्देशक का क्रमबद्ध समूह क्या कहलाता है? तो कंप्यूटर को दिए जाने वाला निर्देशकों का क्रमबद्ध समूह जो है प्रोग्राम कहलाता है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाइनक्स किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है? तो लाइनक्स जो है एक प्रकार का शेयरवेयर जो है सॉफ्टवेयर है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन सी है। नेक्स्ट है, फाइल होता है, तो फाइल जो है रिकॉर्डों का समूह संग्रह होता है या समूह होता है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन ए है, रिकॉर्डों का संग्रह। नेक्स्ट देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीडी का पूर्ण रूप बताएं। सीडी का आपको फुल फॉर्म बताना है। तो सीडी का जो फुल फॉर्म होता है वह होता है कॉम्पैक्ट डिस्क। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, याहू तथा गूगल क्या है? तो याहू तथा गूगल जो है एक प्रकार का सर्च इंजन है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन डी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीसी का अर्थ क्या होता है? तो पीसी का अर्थ जो है पर्सनल कंप्यूटर होता है। तो 11 का जो आंसर होगा वो ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वोलाटाइल मेमोरी का उदाहरण है। तो वोलाटाइल मेमोरी का जो उदाहरण है वो है रैम। रैम का मतलब होता है random access memory. Next question है, नेटवर्कों का वृहद नेटवर्क क्या कहलाता है? तो नेटवर्कों का वृहद नेटवर्क जो है इंटरनेट कहलाता है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे शक्तिशाली कंप्यूटर है। तो सबसे शक्तिशाली कंप्यूटर जो है वह सुपर कंप्यूटर होता है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन डी है। नेक्स्ट देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैन का पूर्ण रूप है तो वैन का जो पूर्ण रूप होता है वह होता है वाइड एरिया नेटवर्क। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक जीबी बराबर होता है तो एक जीबी बराबर जो है दस सौ चौबीस एम बी होता है। तो सोलह का जो आंसर होगा वो ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेट पर उपलब्ध होने वाली प्रथम भारतीय समाचार पत्र कौन थी सी? तो इंटरनेट पर उपलब्ध होने वाली प्रथम भारतीय समाचार पत्र जो है वह द हिंदू था। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन डी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर में पीएचडी करने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो कंप्यूटर में पीएचडी करने वाले प्रथम भारतीय जो थे वह डॉक्टर राज रेड्डी थे। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन बी है। नेक्स्ट देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में खोजा गया प्रथम कंप्यूटर वायरस था। तो भारत में खोजा गया प्रथम कंप्यूटर वायरस जो था वह सी ब्रेन था। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्सेस स्पीड शीट का फाइल एक्सटेंशन होता है। तो एक्सेस स्पीड शीट का फाइल एक्सटेंशन जो है डॉट एक्सएलएस होता है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन बी है। नेक्स्ट देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, W W dot Google dot com किसका उदाहरण है? तो W W dot Google dot com जो है यह वेबसाइट का जो है उदाहरण है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर की भौतिक बनावट क्या कहलाता है? तो कंप्यूटर का भौतिक बनावट जो है यह हार्डवेयर कहलाता है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्सनल कंप्यूटर का आविष्कार किस वर्ष हुआ था? तो पर्सनल कंप्यूटर का आविष्कार जो है 1990 ईस्वी में हुआ था, 1990 ईस्वी में। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन बी है। नेक्स्ट देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईमेल संदेश के लिए स्टोरेज क्षेत्र क्या कहलाता है? तो ईमेल संदेशों के लिए स्टोरेज क्षेत्र जो है यह इनबॉक्स कहलाता है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन बी है। नेक्स्ट है, वह सॉफ्टवेयर जिनका कोई कॉपीराइट नहीं होता है वह क्या कहलाता है? तो वह सॉफ्टवेयर जिसका कोई कॉपीराइट नहीं होता है वह जो है फ्रीवेयर कहलाता है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन सी है। नेक्स्ट देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिस्क को टैंकों और सेक्टरों में बांटने की प्रक्रिया क्या कहलाता है? तो डिस्क को टैंकरों और सेक्टरों में बांटने की प्रक्रिया जो है फॉर्मेटिंग कहलाता है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन सी है। नेक्स्ट है, यूआरएल का पूर्ण रूप बताए, मतलब यूआरएल का जो है फुल फॉर्म बताना है। तो इसका जो फुल फॉर्म होता है वह होता है यूनिफॉर्म रिसर्च यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन सी है। नेक्स्ट देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर का मुख्य सिस्टम बोर्ड क्या कहलाता है? तो कंप्यूटर का मुख्य सिस्टम बोर्ड जो है मदरबोर्ड कहलाता है, जो कि सीपी में होता है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन डी है। नेक्स्ट है, माउस, कीबोर्ड तथा स्कैनर उदाहरण है। तो माउस, कीबोर्ड तथा स्कैनर जो है इनपुट डिवाइस का उदाहरण है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन ए है। नेक्स्ट देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, चुंबकीय डिस्क का पर किसकी परत होती है? तो चुंबकीय डिस्क पर जो है निम्नलिखित में से जो है आयरन ऑक्साइड की जो है परत होती है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर साक्षरता दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो कंप्यूटर साक्षरता दिवस जो है दो दिसंबर को जो है प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन डी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर बंद करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो कंप्यूटर बंद करने की प्रक्रिया जो है शट डाउन कहलाती है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन बी है। नेक्स्ट देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कंप्यूटर डाटा को परिवर्तित करता है। तो कंप्यूटर डाटा को जो है इंफॉर्मेशन में जो है परिवर्तित करता है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेबसाइट कलेक्शन होता है। तो वेबसाइट कलेक्शन जो है वेब पेज पर होता है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन सी है। नेक्स्ट है, वेबसाइट कलेक्शन होता है, मैंने अभी जस्ट बताया, इसका होगा वेब पेज पर कलेक्शन जो है वेब पेज का होता है। तो इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक तेज प्रिंटर कौन सा है? तो सर्वाधिक तेज प्रिंटर जो है लेजर प्रिंटर होता है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन ए है। नेक्स्ट है, कंप्यूटर में कमांड्स को समर्पण करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो कंप्यूटर में कमांड को समर्पण करने की प्रक्रिया जो है एग्जीक्यूटिव कहलाती है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नॉर्टन क्या है? तो नॉर्टन जो है एक प्रकार का वायरस है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन सी है। नेक्स्ट देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, Indian Institute of Information Technology का मुख्यालय कहाँ है? तो Indian Institute of Techno Information Technology का मुख्यालय जो है यह हैदराबाद में स्थित है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्क बुक किसका कलेक्शन होता है? तो वर्क बुक जो है वर्कशीटों का जो है कलेक्शन होता है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक बाइट किसके बराबर होता है? तो एक बाइट में जो है एट बीट होते हैं। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन ए है। इसे याद कर लेंगे, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट देखते हैं, और ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है इस सेट का, एम आई सी आर में सी का पूर्ण रूप क्या है? तो सी का जो पूर्ण रूप होता है वो होता है कैरेक्टर। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन बी है। तो यह जो था Top 40 क्वेश्चन था कंप्यूटर से रिलेटेड। तो आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो आप हमारे चैनल को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे। Thank you for watching this video. Please like, share and subscribe my channel. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you.